दोस्तो आपको एक smartwatch पसंद हो जो military grade लेवल की हो और उस वो rough and tough हो आप कहीं भी जाए कुछ भी करें उस पे scratch न लगे और कुछ नी लगे तो आज हम आपके लिए दो ऐसी smartwatch लेकर आएं जो की है Amazfit T-Rack और Amazfit T-Rack Pro उन में से कौन सी बेतरा और कौन सी आपको लेनी चाहिए तो दोस्तो मैं हूँ सचिन गिल नमस्ते जी दोस्तो Amazfit smartwatch की दुनिया में एक अच्छा ब्रेंड है जिसकी बहुत कमाल की smartwatch आपको देखने को मिलती है तो Amazfit ही continuously work करता है बहुत अच्छी smartwatch बनाने के लिए तो दोनों ही smartwatch बनी है high polymer strength body के साथ में एक watch जो प्रो है उसमें आपको metallic color मिल जाएगा जबकि दूसरी में आपको metallic color नहीं मिलेगा T-Rack Pro में आपको metallic color का option मिलेगा dual color का option मिलेगा जबकि आपको normal वाली यानि के T-Rack में वहाँ पे metallic color का option नहीं मिलेगा दोस्तों ही दोनों ही smartwatch के अगर body structure को देखे तो similar ही आपको देखने में नजर आएगे कहीं से कहीं तक कोई difference आपको नहीं नजर आएगा दोस्तों हमें इस पर T-Rack Pro में आपको 15 military grade certificate मिलेगे जबकि T-Rack में सिर्फ आपको 12 military grade certificate मिलेगे जो की military grade smartwatch की जो quality है उस label तक उसको ले जा सकते दोस्तों दोनों की display की बात करें तो AMOLED display है 360 multiply 360 display आपको इसमें मिलेगा Gorilla Glass 3 का protection मिल जाएगा और आपको इसमें fingerprint coating भी मिल जाएगी जो की कमाल की है AMOLED display भी है तो मतलब कमाल का display है display में कहीं से कहीं तक आप नहीं कह सकते कि यह low quality का बहुत ही high quality का और premium display आपको देखने को नज़र आएगा दोनों ही smartwatch का 1.3 inch का आपको display देखने को नज़र आएगा दोनों में अगर weight की बात करें एक 59 gram का weight है और एक 58 gram का weight है तो similar ही दोनों नज़र आएगे जबकि pro वाला 1 gram extra आपको नज़र आएगा अगर दोस्तो sensor की बात करें तो pro में आपको 2 extra sensor मिल जाते हैं जैसे कि SPO2 sensor मिल जाता है 3X sensor, gyroscope sensor, compass sensor आपको मिल जाता है और 2PPI heart rate sensor मिल जाता है जबकि आपको normal वाली में यानि यह T-Rex में वहाँ पे SPO2 sensor missing है यह एक सबसे बड़ा difference आपको इन दोनों watch में नज़र आएगा दोस्तो COVID के तोर में SPO2 sensor बहुत ही कामका है क्योंकि oxygen level नापता है तो यहाँ पे एक missing point मेरे को यह थोड़ा सा सही नहीं लगए दोस्तो दोनों ही watch आपको water resistance मिल जाएगी एक 5 ATM मिल जाएगी जो की 50 meter तक आप नीचे ले जा सकते हैं जो T-Rex है और दूसरी T-Rex pro 10 ATM हो जाए but 50 meter भी मेरे हसाब से बहुत कमाल की है यहाँ पे 100 meter आपको देखनों को मिल जाएगी जो की बहुती लाजवाब grades है दोनों ही watch में आपको GPS मिल जाएगे प्रो में आपको GPS के साथ extra satellite मिल जाएगी जो आपको screen पने जर आ रही होगी और जबकि आपको normal वाली में GPS GLONOS मिलेगा वो कैसे काम कर रही है बहुत ही कमाल का option वहाँ पे आता है दोस्तों दोनों ही watch में आपको 390 mAh की battery मिल जाएगी जो आराम से 18 days तक बोला है के 18 days तक normal यूज़ करते हैं तो चलेगी अगर GPS के साथ आप यूज़ करते हैं लगबर 20 hours आपका ये चलने वाली है जो की कमाल का battery time और battery backup इसमें दिया है दोनों ही smart watch आपके 2-pin charger से चार्ज होंगी और दोनों एक दूसरे कुछ चार्ज नहीं कर सकते हैं आपके पास T-rex का charger है तो आप T-rex में लगा सकते हैं तो नहीं होगा क्योंकि उन में थोड़ा सा size का differentiate है तो एक charger बढ़ा है और एक charger छोटा आपको नजर आएगा दोस्तों बात करें T-rex pro में आपको stress management मिल जाएगा जबकि आपको T-rex में नहीं मिलेगा और आपको T-rex में 14 sports mode मिल जाएगे जबकि T-rex pro में आपको 100 plus sports mode मिल जाएगे जो कि auto selected sports mode भी हो और उसमें आप खुझ से select भी कर सकते हैं यह सबसे कमाल की बात है 100 plus sports mode होना T-rex pro में आपको altimeter मिल जाएगा अगर पर T-rex में आपको altimeter का support मिलेंगे यानि कि आप hiking करते हैं तो hiking के समय आपको पता नहीं रगेगा आप कितना जो है चल रहे हैं auto detect नहीं करता तो यहाँ पर एक यह भी option missing आपको नजर आएगा दोस्तों दोनों ही smart watch में बात कर है कि आपका जो level है आपको कुछ points देता है कि body कितनी fit है जबकि आपको T-rex में नहीं मिलेगा अब बात करते हैं software experience के तो दोनों का software experience की बात करें तो एक का software जो T-rex का है वो software normal है और जो T-rex pro का है वो ज़्यादे colorful उसमें बहुत सारे features आपको मिल जाएंगे उसमें आपक सारे smart notification मिल जाएंगे जबकि T-rex pro में आपको find my phone का option मिल जाएगा T-rex में find my phone नहीं मिलेगा पहुत सारे features वहाँ पे software के according missing है जो कि अपने आपको T-rex pro को यहाँ पे बहतर option बनाती है दोनों ही घड़ी में अगर बात करें तो ना तो mic उसमें मिलेगा और ना ही आपको व जहाँ पे आप कोई भी music store नहीं कर सकते हैं आपको सिर्फ phone से ही play करना पड़ेगा जो software experience से बहुत ही कमार का look बहुत ही अच्छा लगता है देखने में आपको लगता है कि वाकी में rough and tough है अब दोस्तों pricing के बात करें तो T-rex का pricing लगवग 10,9999 रुपए और जबकि T-rex pro क करनी चाहिए क्योंकि वहाँ पे कुछ थोड़े से और आपको advanced feature मिल जाते हैं क्योंकि SPO2 sensor missing होना और बहुत सारे sports mode भी missing होना यहाँ पे एक option है इन दोनों बोच को 70 degree temperature में आप रख सकते हैं माइनस 40 degree temperature में रख सकते हैं humidity लेवल बहुत जादे हो तब भी आप रख सकते हैं T-Rex Pro आपको purchase करनी चाहिए अगर आपको एक military grade जो है कोई smart watch purchase करनी है तो दोस्तो दोनों ही smart watch का link आपको description मिल जाएगा आप वहाँ से purchase कर सकते हैं और दोस्तो comment में लिखके बताईए इन में से आपको कौन सी बहतर watch आपको नजर आती है I hope ये वीडियो पसंद आई और पस झापको एकप पस्द आपको झाल झाल